नमस्कार दोस्तों, मैं kajalupadhyay और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल की एक और नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक होने वाला है दंड के सिद्धांत और दंड के प्रकार। जैसा कि दंड के बारे में आप जानते ही हैं, दंड क्या होता है। दंड एक प्रकार का जागरूक दबाव होता है जो कोई व्यक्ति जब समाज विरोधी कार्य करता है तो उसको कष्ट देने के लिए आर्थिक या शारीरिक जो प्रताड़ना दी जाती है, कष्ट दिया जाता है, वो दंड कहलाता है। ये तो था दंड। अब हम जानेंगे दंड के सिद्धांत के बारे में और दंड के प्रकार के बारे में। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं दंड के सिद्धांतों की। तो जानते हैं दंड के कितने सिद्धांत हैं। दंड के निम्नलिखित पांच मुख्य सिद्धांत हैं। नंबर वन, प्रतिशोधात्मक सिद्धांत। नंबर टू, प्रतिरोधात्मक सिद्धांत। नंबर थ्री, निरोधात्मक सिद्धांत। नंबर फोर, सुधारात्मक सिद्धांत। एंड नंबर फाइव, आदर्शात्मक सिद्धांत। अब इन सिद्धांतों के बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो जानते हैं सबसे पहले प्रतिशोधात्मक सिद्धांत के बारे में। इस सिद्धांत के अनुसार जितनी क्षति अपराधी द्वारा पहुंचाई गई है उतनी क्षति उसे भी पहुंचनी चाहिए, तभी वह अपराधी प्रवृत्ति से मुक्त हो सकेगा। जो प्रतिशोधात्मक सिद्धांत है यह बदले की भावना पर आधारित सिद्धांत है। अब जो ये सिद्धांत है इसके अनुसार कहा गया है कि जितनी क्षति अपराधी द्वारा पहुंचाई गई है उतनी ही क्षति उसको भी पहुंचनी चाहिए, यानी टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा, जैसी करनी वैसी भरनी। लाइक वही कि ना जो उसने किया है सेम वैसी उसको मिले। अगर उसने किसी का मर्डर किया तो उसको फांसी की सज़ा हो, कुछ ऐसी ही सज़ा पर यह सिद्धांत आधारित होता है। इस सिद्धांत में ना बदले की भावना जो है वो जागृत होती है। बदले की भावना पर यह सिद्धांत आधारित है कि जिसने जैसा किया उसको वैसी पनिशमेंट मिलेगी, जिसने जैसा किया उसको वैसा दंड मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड नंबर की, प्रतिरोधात्मक सिद्धांत। प्रतिरोधात्मक सिद्धांत के बारे में जानते हैं। इस सिद्धांत के अनुसार अपराधी को ऐसा दंड मिलना चाहिए जिससे समाज के अन्य व्यक्ति भयभीत हो सकें और अपराध से दूर रहें। जैसे कि मैंने आपको जब दंड के बारे में बताया था तो मैंने आपको बताया था कि प्राचीन समय में दंड ऐसे दिए जाते थे कि यदि एक व्यक्ति ने कोई अपराध किया है तो जब उसको दंड मिलता था तो अन्य व्यक्ति भी उस दंड से भयभीत होकर वैसा अपराध करने की नहीं सोचते थे। तो सेम वैसा ही सिद्धांत में भी कहा गया है कि एक अपराधी को ऐसा दंड मिलना चाहिए जिससे समाज के अन्य व्यक्ति भयभीत हों और अपराध करने से बच सकें। इस सिद्धांत में अपराधी को उसके अपराध से भी अत्यंत कठोर दंड दिया जाता था ताकि वह अपराध को छोड़ दे।
बात करते हैं सिद्धांत नंबर थ्री की, निरोधात्मक सिद्धांत। इस सिद्धांत का अभिप्राय अपराधी को अपराध करने से रोकने से है, जिससे समाज सुरक्षित हो सके, जिसके लिए अपराधी को समाज से पृथक कर दिया जाता है। जो निरोधात्मक सिद्धांत है, इसमें ऐसा किया जाता है कि जो अपराधी है उसको अपराध करने से रोकना होता है। जैसे वो चोरी कर रहा है तो हमें उसको समझाना चाहिए, उसको चोरी करने से रोकना चाहिए। यदि वो कहीं डकैती कर रहा है तो उसको डकैती करने से रोकना चाहिए, ताकि जो समाज है वो सुरक्षित हो सके। जिसके लिए अपराधी को क्या होता है कि समाज से अलग कर दिया जाता है। अलग कर दिया जाता है मतलब या तो उसको जेल में भेज दिया जाता है, कारागार में बंदी बना दिया जाता है, या फिर उसका बहिष्कार कर दिया जाता है, या फिर उसके ऊपर आर्थिक दंड का जो प्रावधान है वो किया जाता है, या फिर उसको शारीरिक रूप से दंडित किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिद्धांत नंबर फोर की, सुधारात्मक सिद्धांत। सुधारात्मक सिद्धांत का अभिप्राय अपराधी व्यक्ति को सुधारना है, उसका इलाज करना है। इसका उद्देश्य अपराधी को अच्छा व्यक्ति बनाना है। इसके लिए अपराधियों को कारागार में अनेक प्रकार का ज्ञान दिया जाता है। आज के समय में दंड का सुधारात्मक सिद्धांत ही अधिक उपयोगी माना गया है। जो सुधारात्मक सिद्धांत है, जैसा कि इसके नाम से भी स्पष्ट होता है कि एक ऐसा सिद्धांत जिसमें एक अपराधी को सुधारा जाता है, उसका इलाज किया जाता है, ताकि जो भी उसने अपने अतीत में बुरे कार्य किए हैं, अपराध किए हैं, वो उनको सुधार कर सके और कारागार से बाहर आ सके। कारागार में ऐसे अपराधियों को अनेक प्रकार के ज्ञान दिए जाते हैं ताकि वो ज्ञान लेकर सुधार की स्थिति में आकर कारागार से मुक्त हो सकें। तो जो वर्तमान समय में जो सुधारात्मक सिद्धांत है, यही उपयोगी माना गया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सिद्धांत नंबर फाइव की, जो कि सिद्धांतों का आखिरी सिद्धांत है। बात करते हैं आदर्शात्मक सिद्धांत के बारे में। तो ये जो सिद्धांत है, इस सिद्धांत में कहा गया है कि दंड का मुख्य उद्देश्य भय उत्पन्न करना या अपराधों की रोकथाम करना नहीं, बल्कि न्याय की स्थापना करना भी है। अब तक आपने जितने भी सिद्धांतों के बारे में जाना, उसमें किसी भी सिद्धांत में न्याय की स्थापना करने का जिक्र नहीं है, बल्कि आदर्शात्मक सिद्धांत में ही न्याय के बारे में जिक्र किया गया है। इस सिद्धांत में न्याय की स्थापना करना भी कहा गया है ताकि जो अपराध हैं उनका रोकथाम किया जा सके। यह सिद्धांत कहता है कि उचित यही है कि अपराधी व्यक्ति को उतना ही दंड दिया जाए जितना अपराध की प्रवृत्ति के अनुकूल हो। जैसा कि आ, मैं आपको बता चुकी हूँ कि दंड कितना भी कठोर हो सकता है, गंभीर से गंभीर दंड भी दिए जाते हैं। लेकिन जो आदर्शात्मक सिद्धांत है, यह सिद्धांत ये कहता है कि एक अपराधी का जितना अपराध है उसको सिर्फ उतना ही दंड दिया जाए, उसको उससे अधिक दंड ना दिया जाए, इतना दंड जो अपराध की प्रवृत्ति के अनुकूल हो, क्योंकि व्यक्ति अपराध अनैतिकता के विवश होकर करता है। अतः दंड का मुख्य उद्देश्य व्यक्ति को नैतिक बनाना होता है। एक अपराधी व्यक्ति को नैतिक बनाना ही आदर्शात्मक सिद्धांत का कार्य है। अब अनैतिकता से विवश होकर मतलब जो एक नीति के विरुद्ध है, उस चीज़ से विवश होकर वो एक अपराधी बन जाता है। ऐसे व्यक्ति को नैतिकता के पथ पर चलना सिखाना ही आदर्शात्मक सिद्धांत का कार्य है। तो ये जितने भी सिद्धांत हैं, जितनी भी थ्योरी है, इन सभी सिद्धांतों का एंड हो जाता है। अब हम आगे वीडियो में बात करेंगे दंड के प्रकारों की। भारतीय दंड संहिता की धारा 53 में छह प्रकार के दंड की व्यवस्था की गई है। वर्तमान समय में दिए जाने वाले दंड निम्नलिखित हैं। मृत्युदंड, आजीवन कारावास, संपत्ति को जब्त करना और जुर्माना। ये हैं दंड के कुछ प्रकार। बात करते हैं मृत्युदंड की। मृत्युदंड किसी व्यक्ति को कानूनी तौर पर न्यायिक प्रक्रिया के फलस्वरूप किसी अपराध के परिणाम में प्राणांत का दंड देने को कहते हैं। जो मृत्युदंड है वो किसी व्यक्ति को कानूनी तौर पर जब न्यायिक प्रक्रिया जो है वो हो जाती है पूरी, तो उसके फलस्वरूप उस अपराधी को प्राणांत जो दंड दिया जाता है उसे मृत्यु दंड कहते हैं। मतलब इतने गंभीर जो वो अपराध करते हैं जिनकी एकमात्र सज़ा होती है मृत्यु दंड, तो वो उनको दी जाती है। ये जो ये जो मृत्युदंड है ये एक प्रकार का शारीरिक दंड है। संहिता में उल्लेखित निम्नलिखित अपराधों के लिए मृत्युदंड दिया जाता है, जैसे ऐसा मिथ्या साक्ष्य देना या गढ़ना जिसके कारण निर्दोष व्यक्ति को मृत्युदंड दिया जाए। मतलब कुछ अपराधी ऐसे होते हैं ना जो एक जघन्य अपराध करने के बाद भी अपने ही मनगढ़ंत साक्ष्यों को बनाना शुरू कर देते हैं, अपने ही मनगढ़ंत एक स्टोरी बना लेते हैं कि हमें वहाँ पर ये सुनाना है, और जिसके कारण किसी निर्दोष व्यक्ति को प्राणदंड दिया जा रहा हो, तो उस कंडीशन में क्या होगा, उसको मृत्युदंड दिया जाएगा। या फिर किसी की हत्या कर दी हो, उस कंडीशन में भी उस अपराधी को मृत्युदंड मिलेगा। या फिर किसी अवयस्क या पागल या उन्मत्त को आत्महत्या करने के लिए प्रेरित किया जाए तो धारा 305 के तहत उस व्यक्ति पर क्या होगा, कार्यवाही की जाएगी और उसको उसके तहत मृत्युदंड दिया जाएगा। बात करते हैं दंड नंबर टू की, आजीवन कारावास। आजीवन कारावास एक ऐसा दंड है जिसमें अपराधी को अपने जीवन के अंत तक जेल में गुजारना पड़ता है।
या यूँ कहें कि एक अपराधी अपनी पूरी ज़िंदगी जेल में बिता देता है। उसके कुछ ऐसे अपराध होते हैं जिसकी एकमात्र सज़ा आजीवन कारावास होता है। यह दंड कुछ गंभीर अपराधों के लिए दिया जाता है। गंभीर अपराध जैसे किसी की हत्या कर देना, मानव तस्करी, जालसाजी, चोरी, डकैती, ये सारे मामले जिनमें एक अपराधी को आजीवन कारावास की सज़ा दी जाती है, ज़िंदगी भर उसको जेल में रहना पड़ता है। तो ये भी दंड का ही एक प्रकार है। बात करते हैं दंड नंबर थ्री की, संपत्ति को जब्त करना। दंड का यह प्रकार आज के समय में लुप्त सा हो गया है। अपराधी द्वारा कुछ अपराध ऐसे भी किए जाते हैं जिनकी एकमात्र सज़ा उनकी पूंजी को जब्त करना होता है। कानूनी तौर पर उस अपराधी की पूंजी को जब्त कर लिया जाता है। कुछ ऐसे भी अपराध होते हैं जो एक व्यक्ति, एक अपराधी द्वारा किए जाते हैं और कानूनी प्रक्रिया में उनको, उनकी जो संपत्ति है, उनकी जो पूंजी है, उनके जो महत्वपूर्ण दस्तावेज हैं, उनको कानूनी तौर पर जब्त कर लिया जाता है। ये भी दंड का ही एक प्रकार माना जाता है। बात करते हैं दंड नंबर फोर की, जो कि इस वीडियो का लास्ट पॉइंट है, जुर्माना। जब कोई व्यक्ति कानून तोड़ता है या नियम के विरुद्ध कोई कार्य करता है तो कुछ परिस्थितियों में उसे दंड के रूप में कुछ रकम अदा करनी पड़ती है। जैसा कि मैंने आपको जब दंड के अर्थ के बारे में बताया था तो मैंने आपको बताया था कि जो दंड होता है वो आर्थिक और शारीरिक दोनों रूप में हो सकता है। तो यहाँ पर जिस दंड की बात की गई है वो दंड है आर्थिक। अभी तक आपने जितने भी दंड के प्रकारों के रूप में जाना है वो सारे दंड शारीरिक रूप से थे, लेकिन जो जब जुर्माने की बात आती है तो जो जुर्माना है या संपत्ति जब्त करना है, ये जो दंड होते हैं ये आर्थिक दंड होते हैं। तो वही कि यदि कोई व्यक्ति कानून तोड़ता है या किसी नियम के विरुद्ध कोई कार्य करता है तो कुछ परिस्थितियों में उसे दंड के रूप में कुछ रकम की अदायगी करनी पड़ती है। इसी रकम को जुर्माना कहा जाता है। जुर्माना विद्यालयों, कॉलेजों में नियम तोड़ने से लेकर बैंकों, कार्यालयों इत्यादियों तक लगाया जाता है। इसके अलावा सरकार भी अलग-अलग क्षेत्रों में कानून तोड़ने वालों पर जुर्माना लगाती है। अब जो सरकार जुर्माना लगाती है वो जुर्माना इसलिए लगाती है ताकि जो अपराधी अपराध को जन्म देते हैं, कानून को तोड़ते हैं, ऐसे व्यक्तियों पर जुर्माना लगाकर उनको कानून को बचाए रखने के लिए, कानून के नियमों का पालन करने के लिए उनको बाध्य किया जाता है। यदि इनसे जुर्माना लेंगे तो शायद ये कानून को ना तोड़ें। फॉर एग्जाम्पल, जब भी ट्रैफिक सिग्नल पर आप रेड बत्ती को क्रॉस करते हो, लाल बत्ती को क्रॉस करते हो, तो ट्रैफिक पुलिस आपसे चालान के रूप में कुछ रकम की अदायगी करने को कहती है। जब आप उस रकम को देते हो तो वो आपका जुर्माना ही माना जाता है। एक ऐसा कानून जिसको बाध्य करने के लिए आपसे कुछ रकम की अदायगी की जाए तो दंड ही होता है।
तो दोस्तों आज की ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और मेरे चैनल को ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। Thank you so much for watching my video.